एक छोटे से शहर में एक छात्रा थी जिसका नाम आयुशी था वो एक मध्यमवर्गिय परिवार से थी और उसके माता पिता उसे एक अच्छी शिक्षा देना चाहते थे आयुशी एक बहुत ही उत्साही छात्रा थी जो हमेशा स्कूल जाने के लिए तयार रहती थी वो अपनी अधेन की जिंदगी से बहुत प्यार करती थी और हमेशा शिक्षकों के साथ अच्छा रिष्ता बनाए रखती थी उसके पड़ाई में भी वो बहुत ही उत्सुप थी और उसने कभी अधेन से पीछे नहीं हटा वो हमेशा अपने शिक्षकों से ज्यादा से ज्यादा नए विशयों के बारे में सीखने की कोशिश करती थी एक दिन उसे स्कूल में एक नया विशय सीखना था जिसमें उसकी काफी मुश्किल हो रही थी उसने उस विशय को कुछ दिनों तक समझने की कोशिश की, लेकिन उसे समझ नहीं आ रहा था उसने फिर अपने शिक्षक से मदद मांगने का फैसला किया और शिक्षक ने उसे धीरे-धीरे समझाया आयुशी ने जल्दी से उस विशय को समझ लिया और उसे बहुत पसंद आ गया उसके शिक्षक ने उसकी मेहनत और उत्सा को देखते हुए उसे एक प्रतिष्टित विध्याले में दाखिला करवाया उस विद्याले में उसकी पढ़ाई और उसका उत्सा और बढ़ गया आज आयुशी एक बहुत ही सफल और अच्छी चात्रा है जो अपनी अधियन के साथ साथ अन्य गति विदियों में भी एक्टिव रहती है उसके माता पिता और शिक्षक उसे हमेशा समर्थन देते हैं और उसे आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करते हैं इस तरह आयुशी ने अपनी चोटी से उम्र से ही अपने सपनों की दुनिया में खुद को बदला और आज उसके सफलता की ये कहानी हर किसी को प्रेरित कर सकती है